Hello everyone, welcome to Vidyashri Acedemy. I hope you are doing well. आज हम डिस्कस करने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट और उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट आर्टिकल। ये बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है क्योंकि polity की अगर हम बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम, चाहे वो MPPSC का प्रीलिम्स हो, मेंस हो, या फिर जो अदर एग्जाम है, वन डे एग्जाम है, उसमें सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड आर्टिकल पूछे जाते हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि इस लेक्चर में पूरे आर्टिकल किस तरीके से हमें याद कर सकते हैं, उनको याद करने की कोशिश रहेगी। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जो है क्या वो एक संवैधानिक व्यवस्था है? तो यह संविधान में सुप्रीम कोर्ट का वर्णन किया गया है। अगर हम बात करते हैं भाग नंबर पाँच आर्टिकल 124 से लेकर 147 तक जो है सुप्रीम कोर्ट का वर्णन है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 26 जनवरी 1950 को की गई थी। वर्तमान में जो सीजेआई हैं वो कौन है और कौन से नंबर के हैं, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। सबसे पहले हम बात करते हैं आर्टिकल नंबर 124 की। आर्टिकल नंबर 124 क्या बोलता है कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना संविधान में वर्णित है। ये सुप्रीम कोर्ट की स्थापना किस आर्टिकल के तहत की जाएगी? आर्टिकल 124 के तहत की जाएगी। इसके बाद हम बात करते हैं, देखिए जब भी आप किसी भी बॉडी की, किसी भी व्यवस्था की स्थापना करते हैं, अगर उसमें जो जजेस अपॉइंट किए हैं आपने, तो उनको कुछ ना कुछ वेतन भी देना पड़ेगा। कोई आपके यहाँ फ्री में तो काम करेगा नहीं। That means article number 125 में क्या बोला गया है, जजों के वेतन भत्ते के बारे में बताया गया है। इसके बाद अब आपने अपॉइंट तो कर लिए, बट जजेस को अपॉइंट करने का कोई ना कोई तरीका होगा, मतलब उनकी नियुक्ति, नियुक्ति किस तरीके से करेंगे वो 126 में बताया गया है। इसके बाद में सॉरी, ये क्या होता है, 126 में जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति के बारे में नहीं, बल्कि जो कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश हैं उनके बारे में बताया गया है। और कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश का वर्णन जो है वो सुप्रीम कोर्ट के लिए किया जाता है। और ये क्वेश्चन MPPSC के प्रीलिम्स में पूछा गया था, तो ये आपको पता होना चाहिए। फिर आर्टिकल 127 की बात करते हैं तो यहाँ पर तदर्थ न्यायाधीश की बात की गई है। जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो कार्यवाहक न्यायाधीश और तदर्थ न्यायाधीश में क्या डिफरेंस होता है उसको हम पढ़ेंगे। इसके बाद बात करते हैं 128 की। 128 एट मतलब यहाँ पे क्या होगा, 128 आर्टिकल में सुप्रीम, जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी बैठकों में सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति, मतलब जब इनकी कोई बैठक होती है तो जो रिटायर्ड हो चुके हैं जस्टिस, उनकी उपस्थिति किस तरीके से अनिवार्य हो सकती है, वो आर्टिकल नंबर 128 में बताया गया है। आर्टिकल नंबर 129 में क्या बताया गया है, सुप्रीम कोर्ट की अदालत, सुप्रीम, जो सुप्रीम कोर्ट है उसके रिकॉर्ड की अदालत हो, मतलब जो भी जजमेंट कोर्ट के द्वारा दी दिए जाते हैं उनका रिकॉर्ड रखना ज़रूरी है। क्योंकि जब भी उसी मतलब कोई जजमेंट आया और उसी से रिलेटेड कोई दूसरा केस आता है तो इन रिकॉर्ड को जो अभिलेख होते हैं उनको क्या है, उनको एक तरीके से जजमेंटल माना जाता है और उनका रिकॉर्ड देखा जाता है। फिर आर्टिकल नंबर 130 में क्या बताया है सुप्रीम कोर्ट की सीट, कि सुप्रीम कोर्ट में कितनी सीट होंगी वो आर्टिकल नंबर 130 डिसाइड करता है। और 131 में सुप्रीम कोर्ट का जो मूल क्षेत्राधिकार है उसके बारे में बताया गया है। अब हमें याद हुआ है, हम पढ़ते जा रहे हैं, फिर से रिवाइज करते हैं। सबसे पहले हमने सुप्रीम कोर्ट की स्थापना आर्टिकल 124 में की थी, उसके बाद 125 में वेतन के बारे में बताया, 126 में जो कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश हैं उनके बारे में बताया, सत्ताईस सत्ताईस मतलब तदर्थ तदर्थ न्यायाधीश के बारे में पढ़ा। फिर आठ, अब हम देखो बहुत ठाट से बैठक करेंगे कि जो भाई रिटायर्ड जज जजेस हैं उनकी बैठक भी कर सकते हैं, तो वो किसमें बताया, आठ को ठाट से रिलेट करना है, 128 में बताया है। 129 तो पूरा रिकॉर्ड रखना है हमें कि जैसे हम बोलते हैं ना कि नौ दो ग्यारह होना, तो इसको दो नौ कर लीजिए कि जो लोग भी जिनके भी जजमेंट हुए हैं, जिनका भी जो कोर्ट कोर्ट में जो केसेस आए थे वो सॉल्व हो चुके हैं, तो उनके रिकॉर्ड हमें कहाँ रखना है, 129 में रखना है। हमें कैसे भी करके ट्रिक बनाना है, बस याद करना हमारा मकसद होना चाहिए। आर्टिकल 130 में क्या बताया है, सुप्रीम कोर्ट की सीट के बारे में बताया गया है, और 131 में सुप्रीम कोर्ट का मूल क्षेत्राधिकार के बारे में बताया गया है। अब आर्टिकल 131 ए क्या बोलता है कि जो कानूनी है, केंद्रीय कानूनों की संवैधानिक वैधता के रूप में सवालों के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय का विशेष अधिकार विशेष अधिकार क्षेत्र है। मतलब केंद्रीय कानूनों की संवैधानिक वैधता के रूप में, मतलब अगर कोई सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कानून बनाए गए हैं तो उनको निरस्त करने के रूप में उनमें क्या-क्या सवाल हो सकते हैं उसके संबंध में सर्वोच्च न्यायालय को क्या है, विशेष अधिकार दिया गया है। तो ये भी महत्वपूर्ण आर्टिकल है। आर्टिकल नंबर 132 बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें उच्च न्यायालयों से अपील में सर्वोच्च न्यायालय का अपीली क्षेत्राधिकार दिया गया है। मतलब कोई केस यदि हाई कोर्ट में चल रहा है और फिर उसकी अपील सुप्रीम कोर्ट में की जाएगी, तो ये आर्टिकल नंबर 132 बताता है। फिर 133 में सिविल मामलों के संबंध में उच्च न्यायालयों से अपील, सर्वोच्च न्यायालय में अपीली क्षेत्राधिकार, तो यहाँ पर सिविल मामलों के लिए आर्टिकल नंबर 133 है। फिर 134 में आपराधिक मामले, तो याद रखिए 133 सीधे साधे लोग, मतलब सिविल केसेस के लिए कौन सा रहेगा, 133 रहेगा, और अपराधी टाइप के जो लोग होंगे, तीन चार प्रकार की जो बातें करते होंगे, मतलब 134 के लिए कौन सा रहेगा, अपीली क्षेत्र अधिकार 134, ऐसे आपको याद रहेगा। फिर 134 ए, ये आर्टिकल क्या बोलता है कि सुप्रीम कोर्ट की अपील के लिए प्रमाण पत्र, आपको एक प्रमाण पत्र लाना होगा अपीली क्षेत्र अधिकार के लिए, तो वो 134 ए में होगा।
इसके बाद 130 135 क्या बोलता है कि सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा मौजूदा कानून के तहत संघीय कानून के क्षेत्राधिकार और शक्तियाँ, मतलब सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जो मौजूदा कानून है उसके तहत जो संघीय कानून है उसके क्षेत्राधिकार और शक्तियाँ क्या हो सकते हैं, वो आर्टिकल नंबर 135 में बताया गया है। 136 में बताया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अपील करने पर कुछ विशेष अवकाश हैं, उसके बारे में बताया गया है। 137 के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दिए गए निर्णयों और आदेशों की समीक्षा की जा सकती है। मतलब ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट दे दिया वो क्या होगा, बिल्कुल फाइनल होगा। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए जजमेंट की भी क्या हो सकती है, समीक्षा हो सकती है। 138 में क्या बताया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में वृद्धि, किस तरीके से उनका जूरिडिक्शन बढ़ सकता है, वो 138 में बताया गया है। 139 क्या बोलता है कि कुछ रिट जारी करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास सुप्रीम कोर्ट पावर पर कनेक्शन, तो सब सुप्रीम कोर्ट रिट जारी कर सकता है, ये तो आपको पता होगा। तो सुप्रीम कोर्ट किस तरीके से किसी भी रिट पर क्या कर सकता है, पावर ऑफ कनेक्शन कर सकता है, ऑफ पावर ऑफ कनेक्शन कर सकता है, या वो रिट को निरस्त कर सकता है। तो ये आर्टिकल नंबर 139 में बोलता है। 139 ये कुछ मामलों का स्थानांतरण सुप्रीम कोर्ट चाहे तो क्या कर सकता है, एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में स्थानांतरण कर सकता है। 140 क्या बोलता है, सुप्रीम कोर्ट की सहायक शक्तियाँ, कौन-कौन सी इसकी सहायक शक्तियाँ होंगी वो सुप्रीम कोर्ट की, तो वो आर्टिकल नंबर 140 में बताया गया है। फिर 141 क्या बोलता है कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा घोषित कानून सभी अदालतों पर बाध्यकारी होगा। मतलब ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा मान लीजिए कि बंगाल के कोर्ट के उसमें कुछ रिस्पेक्ट में कुछ निर्णय दिया गया तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, वो बाध्यकारी नहीं होगा, ऐसा नहीं होता है। 142 महत्वपूर्ण है ये कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशों और आदेशों के प्रवर्तन और खोज आदि के आदेश, ये 142 में बताया गया है। फिर अभी तक हमने जितने आर्टिकल पढ़े हैं उसमें सबसे ज़्यादा बार यही क्वेश्चन पूछा गया है कि आर्टिकल 143 क्या बोलता है, तो सुप्रीम कोर्ट से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति। देखिए, जब भी राष्ट्रपति को कोई डिसीजन लेना होता है तो राष्ट्रपति के पास ये शक्तियाँ होती हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांग सकता है। ये क्वेश्चन आया है पेपर में और आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से याद रखना है और आपको ये बताना है कमेंट बॉक्स में क्या सब, क्या राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट की जो परामर्श है उसको लेने के लिए, उसको लागू करने के लिए क्या विवश रहता है, कंपलसरी है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। आर्टिकल 144 क्या बोलता है कि सुप्रीम कोर्ट की सहायता में कार्य करने के लिए नागरिक और ना-, न्यायिक अधिकारी। तो सुप्रीम कोर्ट की सहायता में कार्य करने के लिए अब सुप्रीम कोर्ट सब कुछ तो कुछ खुद ही नहीं कर सकता, उसको भी कुछ न्यायिक अधिकारियों की और नागरिकों की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो किस में बताया गया है, आर्टिकल 144 में बताया गया है। 144 ए में क्या बताया गया है कि कानूनों की संवैधानिक वैधता से संबंधित सवालों के निपटान के लिए कुछ विशेष प्रावधान भी किए जाएंगे।
आर्टिकल 145 बोलता है अदालत के नियम, तो ये आपको याद रखना है कि 145 में क्या बताए गए हैं, नियम बताए गए हैं। आर्टिकल 146 क्या बोलता है कि अधिकारी और नौकर और सर्वोच्च न्यायालय का खर्च, लास्ट में जो है वो सबसे पहले लास्ट में खर्चा बताया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल थे, आपको दो तीन बार बहुत अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद आपको ये आर्टिकल याद हो जाएंगे। I hope आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।